जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीतू और स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Shikhar पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं तीस महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा। इसी के अलावा जो आज तीस क्वेश्चन है वो आपके जीके से रहेंगे। इसके अलावा हम उत्तराखंड के, हिंदी के भी क्वेश्चन करते रहते हैं, तो आप जुड़े रहिए हमारे साथ। तो आज के इस वीडियो में देखेंगे हम जीके के क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन आज का यहाँ पर है, किस वर्ष में गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया? गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया दोस्तों, ऑप्शन है आपके 2004, 2008 या 2014 या 2016। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 2008, 4 नवंबर 2008 को। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्न में से कौन सा समूह कंप्यूटर के केवल इनपुट डिवाइस से संबंधित है? तो ये संबंधित है दोस्तों माउस, कीबोर्ड और स्कैनर। तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, सूचना का अधिकार अधिनियम पारित किया गया। ऑप्शन है 2004 में, 2003, 2005, 2007। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। सूचना का अधिकार अधिनियम दोस्तों ये पारित हुआ ऑप्शन नंबर सी 2005 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूनेस्को का मुख्यालय निम्न में से कहाँ स्थित है? रोम, जेनेवा, न्यूयॉर्क या फिर Paris. Option number D Paris आपका राइट आंसर हो जाएगा। यूनेस्को का मुख्यालय है पेरिस और इसकी स्थापना हुई थी 1945 में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत के किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है? 355, 356, 360 या फिर 370। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा अनुच्छेद 356। अनुच्छेद 356 के तहत राष्ट्रपति राज्य का संवैधानिक तंत्र विफल होने पर राज्यों में शासन लगा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्न में से किसके पास विश्व का सर्वाधिक यूरेनियम भंडार है? ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, रूस या फिर संयुक्त राज्य अमेरिका। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन नंबर ए। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, स्पीकर या फिर प्रधानमंत्री। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा उपराष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। उपराष्ट्रपति दोस्तों, उपराष्ट्रपति जो यहाँ पर लिया गया है ये अमेरिका यूएसए से लिया है।
और तिरसठ से तिरसठ में कहा गया कि अनुच्छेद तिरसठ में कहा गया कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। और अनुच्छेद जो चौंसठ है उसमें कहा गया है कि यूएसए के जो हाउस है, अपर हाउस है, उसमें जो अध्यक्ष होता है उसके समान ही भारत का उपराष्ट्रपति होगा। इसी के अलावा दोस्तों आपको एक क्वेश्चन का आंसर करना है कमेंट करके, भारत का कौन सा उपराष्ट्रपति जिसकी कार्यकाल के दौरान मृत्यु हो गई थी, तो ये आपको कमेंट करके बताना है। इसी के अलावा दोस्तों राष्ट्रपति किसको अपना त्यागपत्र देता है, तो ये देता है राष्ट्रपति को, उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को और राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र देते हैं। तो बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, All India Trade Union Congress किस वर्ष बनाई गई? 1901, 1920, 1947 या फिर 1930। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा वर्ष 1920 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, डॉट डॉट यह कहा, स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। महात्मा गांधी ने, लाला लाजपत राय ने, बाल गंगाधर तिलक या फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा बाल गंगाधर तिलक या बीजी तिलक। तो बाल गंगाधर तिलक आपका राइट आंसर हो जाएगा। बाल गंगाधर तिलक को दोस्तों भारत का अशांत भारत अशांति का दूत कहा था वैलेंटाइन सिरोल ने। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जब रॉलेट एक्ट पारित हुआ उस समय भारत का वायसराय कौन था? रॉलेट एक्ट पारित हुआ उस समय भारत का वायसराय बताना है। ऑप्शन है आपके Lord Irwin, Lord Reading, Lord Mountbatten या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Rowlatt Act में दोस्तों सरकार किसी भी व्यक्ति को संदेह होने पर की स्थिति में गिरफ्तार कर सकती थी। और दोस्तों यहाँ पर लॉर्ड माउंटबेटन है तो इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। लॉर्ड माउंटबेटन दोस्तों अंतिम वायसराय और प्रथम गवर्नर जनरल थे, भारत के अंतिम वायसराय और प्रथम गवर्नर। और इरविन दोस्तों, तो गांधी और इरविन के बीच समझौता हुआ था 5 मार्च 1931 को, गांधी इरविन समझौता के नाम से जाना जाता है। तो बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा कौन सा नया शब्द संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया? अखंडता, पंथ निरपेक्ष, समाजवादी या उपयुक्त सभी। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा उपर्युक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा।
तो उद्देशिका में दोस्तों जो प्रस्तावना है या उद्देशिका है, उद्देशिका को संविधान की कुंजी कहा जाता है, जिसे जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में प्रस्तुत किया था। तो जो ये अखंडता, पंथ निरपेक्षता, समाजवादी शब्द हैं, ये बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था। तो इसे आप जरूर याद रखिएगा। बयालीसवां संविधान संशोधन आपका हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत ये शब्द जोड़े गए। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हरि सिंह थापा का संबंध किस खेल से है? बॉक्सिंग, भारोत्तोलन, एथलेटिक्स या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हरि सिंह थापा। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन था? A O Hume, Vyomesh Chandra Banerjee, Surendra Nath Banerjee, Gopal Krishna Gokhale. तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा व्योमेश चंद्र बनर्जी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी 28 दिसंबर अठारह सौ पिचासी को ए ओ ह्यूम द्वारा की गई थी। और इसके प्रथम मुस्लिम जो अध्यक्ष थे वो थे आपके बदरुद्दीन तैयब जी। और अंग्रेज जो अध्यक्ष थे प्रथम वो थे आपके जॉर्ज यूल। और इसके अलावा जो गोपाल कृष्ण गोखले हैं ये महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु हैं। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, क्रांतिकारी सिपाही मंगल पांडे ने विद्रोह किस छावनी में किया? झांसी, नसीराबाद, दिल्ली या फिर बैरकपुर। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा option number D Barrackpore. Barrackpore आपका राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अजातशत्रु ने किस महाजनपद के विरुद्ध रथ मुसल व महाशिलाकंटक नामक हथियार का प्रयोग किया? ये सबसे टफ क्वेश्चन है दोस्तों, इसका आंसर आपने शायद ही आप में से कोई दे पाए। तो अजातशत्रु ने किस महाजनपद के विरुद्ध रथ मुसल व महाशिलाकंटक नामक हथियारों का प्रयोग किया? अंग, अवंती, वैशाली या फिर वत्स। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा option number C Vaishali. Vaishali के विरुद्ध दोस्तों अजातशत्रु ने महाशिलाकंटक व रथ मुसल हथियारों का प्रयोग किया। अजातशत्रु दोस्तों हर्यक वंश का दूसरा शासक था और हर्यक वंश की स्थापना की थी बिंबिसार ने। बिंबिसार ने हर्यक वंश की स्थापना की थी और उसकी हत्या उसके पुत्र ने अजातशत्रु ने कर दी। और अजातशत्रु के समय दोस्तों द्वितीय बौद्ध, प्रथम बौद्ध संगीति हुई थी, याद रखिएगा अजातशत्रु के समय। और अजातशत्रु के उपनाम दोस्तों बहुत हैं, जिसमें से आपको याद रखना है श्रोणिक उपनाम। श्रोणिक उपनाम है अजातशत्रु का, याद रखिएगा। इसी के अलावा दोस्तों अजातशत्रु बौद्ध धर्म का अनुयायी था। इसके बाद उदयन शासक बना और उसने पाटलिपुत्र अपनी राजधानी बनाई। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना में निम्न में कौन शामिल नहीं है? दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई या फिर हैदराबाद। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा Hyderabad, option number D. Next question यहाँ पर है, भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई? 2002, 2000 या तो उन्नीस सौ तिरानवे या उन्नीस सौ चौरानवे। इसका राइट आंसर हो जाएगा वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे। भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना हुई और उत्तराखंड में दोस्तों वर्ष 2011 में मानवाधिकार आयोग की स्थापना हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन, उष्णकटिबंधीय वन पाए जाते हैं स्वीडन, डेनमार्क में, अलास्का, उत्तरी कनाडा में, दक्षिण पूर्वी एशिया या फिर उत्तरी साइबेरिया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दक्षिण पूर्वी एशिया में, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? चंद्रगुप्त प्रथम, घटोत्कच, श्रीगुप्त या कुमार गुप्त। तो इस तरह के क्वेश्चन आपके दोस्तों एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा श्री गुप्त। श्री गुप्त याद रखिएगा, गुप्त वंश का संस्थापक था। तो इसी के बाद दोस्तों याद रखिएगा, श्रीगुप्त ने आदिराज की उपाधि धारण की थी। श्रीगुप्त ने आदिराज की उपाधि धारण की थी और श्रीगुप्त के बाद घटोत्कच शासक बना। और दोस्तों गुप्त वंश का प्रथम वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? तो चंद्रगुप्त प्रथम को माना जाता है गुप्त वंश का प्रथम वास्तविक संस्थापक। इसी के अलावा दोस्तों समुद्रगुप्त भी गुप्त वंश का ही था और समुद्रगुप्त को कहा जाता है भारत का नेपोलियन। समुद्रगुप्त ने दक्षिण भारत के बारह राजाओं व उत्तर भारत के नौ राजाओं को परास्त किया था, इसलिए भारत का नेपोलियन कहा विसेंट स्मिथ ने समुद्रगुप्त को। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत की केंद्रीय मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? राष्ट्रपति, संसद, राज्यसभा या फिर लोकसभा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत की केंद्रीय मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो ये होती है आपके लोकसभा के प्रति। और भारत के केंद्रीय मंत्री परिषद का प्रधान कौन होता है? तो वो होता है आपका प्रधानमंत्री। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत में राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना हुई 1950, उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ बावन या फिर उन्नीस सौ इक्यावन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बावन में, याद रखिएगा।
और डेट है इसकी 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना हुई थी और इसका अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है दोस्तों, और इसके सदस्य अन्य राज्यों के मुख्यमंत्री होते हैं। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विश्व उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? 20 मार्च, 15 मार्च, 21 मार्च या फिर 19 मार्च। इसका राइट आंसर हो जाएगा 15 मार्च को मनाया जाता है विश्व उपभोक्ता दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, नर्मदा नदी का उद्गम कहाँ है? सतपुड़ा, अमरकंटक, ब्रह्मगिरी या फिर पश्चिमी घाट के ढाल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका अमरकंटक से निकलती है नर्मदा नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, poverty and and un British rule in India नामक पुस्तक के लेखक हैं पीसी महालनोबिस, जे ए शुम्पीटर या फिर दादा भाई नौरोजी या जी के गोखले। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दादा भाई नौरोजी द्वारा लिखी गई है poverty and un British rule in India. Dada Bhai Naoroji को दोस्तों कहा जाता है the great old man of India, याद रखिएगा, और इन्हीं के द्वारा ये बुक लिखी गई है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्नलिखित में से कौन सी रेखा भारत को दो अर्ध भाग में विभक्त करती है? भूमध्य रेखा, मकर रेखा, वृहत रेखा या फिर कर्क रेखा। तो कर्क रेखा आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। और कर्क रेखा दोस्तों भारत के आठ राज्यों से गुजरती है, याद रखिएगा। और कौन कौन से ये राज्य हैं इनसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है कि कर्क रेखा भारत के किस राज्य से या किस शहर से नहीं गुजरती है। तो याद रखिएगा, ऐसे क्वेश्चन ध्यान में रखिएगा। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, महान नृत्यांगना सितारा देवी का संबंध था। तो ऑप्शन है आपके कथक से, कथकली, भरतनाट्यम या उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कथक से, option number A. Next question, Makrana Rajasthan की खान किसके लिए प्रसिद्ध है? तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, तांबा, कोयला, सोना या फिर संगमरमर। मकराना राजस्थान की खान दोस्तों ये प्रसिद्ध है आपके संगमरमर के लिए। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर और इम्पोर्टेंट आ गया है, किस वर्ष भारत में केंद्रीय सतर्कता आयोग का गठन किया गया? उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ तिरसठ या फिर उन्नीस सौ चौंसठ। तो इसी सीक्वेंस से आपके ऑप्शन वहाँ पर होंगे। तो याद रखिएगा दोस्तों, केंद्रीय सतर्कता आयोग का गठन किया गया वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, इनमें से कौन सा एक अल्पाइन पर्वत का उदाहरण है? तो ऑप्शन है आपके धारवाड़, वाजदेश या फिर हिमालय या इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा हिमालय, एक अल्पाइन पर्वत का उदाहरण है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आज का लास्ट क्वेश्चन यहाँ पर है दोस्तों, किसी के देश के आर्थिक कल्याण का सबसे उपयुक्त मापक है? राष्ट्रीय आय, प्रति व्यक्ति आय, सकल राष्ट्रीय उत्पाद या फिर ए और सी दोनों। तो ए और सी दोनों आपके हैं तो आपका बिल्कुल गलत आंसर यहाँ पर है। तो ऑप्शन नंबर बी प्रति व्यक्ति आय आपका सही हो जाएगा। प्रति व्यक्ति आय किसी देश के आर्थिक कल्याण का सबसे उपयुक्त मापक है। तो दोस्तों ये थे आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। उम्मीद है आपने सारे क्वेश्चनों के आंसर किए होंगे। कोई क्वेश्चन आपको नहीं आता है तो आप उन्हें नोट जरूर कर ले, एग्जाम में ये गलती नहीं होनी चाहिए। तो दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, साथ ही वीडियो को लाइक दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें ताकि वो भी तैयारी अपनी अच्छे से कर सके। तो जय हिंद, जय भारत।